नमस्कार, मैं जयसिंह खर्ब, स्वागत है आपका Testbook SuperCoaching पर। जब हम शिक्षक बनना चाहते हैं तो सबसे पहली बात तो हमारे मन मस्तिष्क बुद्धि दिलो दिमाग के अंदर एक ही आती है कि हमें अपना टीचिंग कोर्स करना पड़ेगा। टीचिंग कोर्स कर लेते हैं तो उसके बाद में जो सबसे पहली परीक्षा हमें पास करनी होती है, कहते हैं कि जब हमें अपनी मंजिल की ओर जाना होता है, कहीं ऊंचाई पर जब हम लोग पहुंचना चाहते हैं तो उसके लिए मेहनत बहुत करनी पड़ती है, है ना साथियों। मेहनत करेंगे तभी परीक्षाएं पास होती हैं, बिना मेहनत करे कोई परीक्षा पास नहीं होती। और जो ये सबसे पहली परीक्षा आप लोगों को देनी होती है, इसका नाम होता है CTET. CTET जो होता है वो आपको नौकरी तो नहीं देता है, लेकिन आपकी नौकरी भविष्य में लगने के आप काबिल हो चले हैं, इस बात की गारंटी आपको देता है, इस समाज को देता है, इस देश और दुनिया को देता है कि सीबीएसई की ओर से आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया जाता है और इस सर्टिफिकेट के आधार पर आप लोग सभी इस खुशी के साथ अब फ्यूचर में अपने परमानेंट टीचर बनने की तैयारी कर सकते हैं कि मैंने जो पहला पड़ाव था, जो पहली परीक्षा थी शिक्षक बनने की मेरी राह में, मैंने उस परीक्षा को पास कर लिया है। और आप लोग जब CTET की परीक्षा दे चुके हैं तो अब मन में एक ही बात चल रही है कि आंसर की तो हमारे पास आ चुकी है, आंसर की के आधार पर हमारे जो मार्क्स हैं वो कम हो रहे हैं, किसी के ज्यादा भी हो रहे हैं, ज्यादा कम के हो रहे हैं और कम जो है वो ज्यादा लोगों के हो रहे हैं। तो साथियों, आपका स्कोर क्या बन रहा है, जो आंसर की आपको मिली है उसके आधार पर तो हमें बताइए जरूर कमेंट करके। अब बात करते हैं आपके Result की। देखिए, जो Result है आपका वह सीबीएसई की ओर से जो बातें कही गई थी उसके आधार पर सितंबर के आखिरी सप्ताह में हमें देखने को मिल सकता है। तो सितंबर के एंड में Result हमारे सामने होगा CTET का। उसके बाद में कुछ साथी जो इस परीक्षा को पास कर लेंगे वो बेटा अपना चुपचाप डी ट्रिपल एस बी की तैयारी में लग जाइएगा, क्योंकि डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आने वाले दिनों में प्राइमरी टीचर, टीजीटी और उसके साथ साथ पीजीटी के कुछ पदों पर हमें देखने को मिलने वाली है। तो आपके पास एक सुनहरा मौका होगा दिल्ली में शिक्षक बनने को लेकर के। ऑलराइट, वो साथी जो किसी भी वजह से इस परीक्षा को पास नहीं कर पाएंगे, देखो कारण सबके अलग-अलग हो सकते हैं। हम यहां पर चार बातें बोल दें, सभी की जिंदगी में वही सब कुछ नहीं होता है। किसी के जेन्युइन रीजन भी होते हैं कि उसकी परीक्षा पास नहीं हो पाती है। तो अगर किसी की परीक्षा पास नहीं हो पाएगी तो बेटा निराश नहीं होना है, मौका फिर से मिलता है।
CTET है ये, ये जिंदगी नहीं है कि बार बार मौका नहीं देती है, ये CTET है, ये फिर से मौका देता है और ये फिर से मौका देगा। जब नेक्स्ट CTET आप लोगों का होगा तो उसकी तैयारी अभी से बेहतर करनी पड़ेगी। अगला CTET जो है वो ऑफलाइन होगा, ये तो आप मान करके ही चलें और उसी के तहत आप अपनी तैयारी करें। लेकिन होगा कब, ये बड़ा प्रश्न है। तो बेटा जो साइकिल है CTET की वो ये दिखाती है हम लोगों को जो ट्रेंड रहा है, जो पिछले कुछ समय में हम लोगों ने इस परीक्षा को होते हुए पाया है कि दिसंबर से लेके फरवरी के बीच में यह परीक्षा हमें देखने को मिल सकती है। तो आप लोग अभी से ही आंसर की आपके सामने है, आपका परिणाम लगभग आपको पता ही है, तो अपनी अगले CTET की तैयारी बेटा जिसको करनी है शुरू कर दीजिए, शुरू कर दीजिए, अगला CTET क्रैक करना है तो। अब हम बात करते हैं CET और CTET। कई सारे हमारे ऐसे साथी हैं जो कि तैयारी करते हैं टीचर बनने के साथ साथ में और भी कई सारे अलग-अलग विभागों में काम करने को लेकर के, जैसे वो एसएससी के जो एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी करते हैं, कुछ बैंक में नौकरी पाने को लेकर के तैयारी करते हैं, आईबीपीएस के माध्यम से उनके ना परीक्षाएं होती हैं, कुछ रेलवे बोर्ड की परीक्षाएं भी देते हैं। तो जो CTET है हमारा वो तो होता है बेटा टीचर बनने के लिए आपको देना होता है। जो अब CET को लेकर आप लोग कंफ्यूज हुए हैं, इस CET का CTET से कोई लेना देना नहीं है। CET जो है वो एक विभाग है जिसका नाम है एसएससी, दूसरा विभाग है जिसका नाम है रेलवे बोर्ड, तीसरा विभाग है जिसका नाम है आईबीपीएस। इनके तहत 10वीं, 12वीं और ग्रेजुएशन के बेस पर जो नौकरियां निकलती हैं और उनका जो प्री एग्जाम होता है उनके लिए यह बनाया गया है। हाँ, उसका पैटर्न, उसके जो नियम कायदे कानून तय किए गए हैं, आप लोग जानना चाहते हैं तो उस पर हम लोग वीडियोस आप लोगों को देते रहेंगे। लेकिन CET को लेकर के आप लोगों को टीचर जिसको बनना है कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये आपके काम का नहीं है। ऑलराइट, चलिए तो मुलाकात करेंगे आप सभी प्यारे साथियों से अगली वीडियो में। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपना ख्याल रखें।